सहने की भी कोई सीमा होती है और धैर्य का भी कहीं अंत होता है। पश्चिम बंगाल में कमोबेश हालात ऐसे ही बनते जा रहे हैं कि केंद्र का धैर्य कभी भी जवाब दे सकता है। दरअसल लोकसभा चुनाव परिणाम के बाद ममता के खेमे में ऐसी हायतौबा मची है कि वे अपने खो रहे जनाधार को बचाने के लिए हर तरह के हथकंडे अपना रही है। इसी वजह से वहां के राजनीतिक पटल पर तेजी से उभरती bjp के कार्यकर्ताओं को डराने की पूरी कोशिश की जा रही है। इस राजनीतिक टकराव की सबसे ज्यादा कीमत भी भाजपा को चुकानी पड़ रही है। लोकसभा चुनाव के नतीजों के बाद ऐसी उम्मीद थी कि यह टकराव थमेगा, लेकिन हालात और बिगड़ गए। चुनाव नतीजों के बाद राज्य में हिंसा और आगजनी की घटनाएं बढ़ गई हैं। पिछले दो दिनों में bjp के तीन कार्यकर्ताओं की हत्या कर दी गई थी, जबकि कुछ कार्यकर्ताओं को लापता करने की भी सूचना है। bjp ने अपने कार्यकर्ताओं की हत्या का आरोप तृणमूल congress पर लगाई है। वहीं पश्चिम बंगाल के स्थानीय bjp इकाई की तरफ से लगातार राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू करने की मांग हो रही है। हालांकि bjp संवैधानिक रूप से हमेशा राष्ट्रपति शासन के खिलाफ रही है। इस बीच प्रदेश में राज्यपाल केसरीनाथ त्रिपाठी ने गृह मंत्री amitshah से मुलाकात कर राज्य के हालात से अवगत कराई लिया है। दोस्तों, खबरों में आगे बढ़ने से पहले यदि दोस्तों नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि ऐसी खबरें हम आप तक हमेशा पहुंचा सके। जी हां दोस्तों, tmc के निशाने पर bjp कार्यकर्ता पंचायत चुनाव के समय से हो रही, उसी समय से bjp कार्यकर्ताओं को डराने, धमकाने और उसकी हत्या का सिलसिला शुरू हुआ था। राज्य में tmc के बाहुबलियों का खौफ ऐसा है कि पंचायत चुनाव के दौरान कई जगह उम्मीदवारों का नामांकन दाखिल करने से रोका गया है। कई उम्मीदवार पंचायत चुनाव जीत हासिल करने के बाद भी अपने क्षेत्र में नहीं जा सके हैं। यह मामला कोलकाता हाईकोर्ट से भी गया है और कोर्ट की टिप्पणी राज्य सरकार के लिए किसी तमाचे से कम नहीं है। लेकिन इसके बाद भी ममता पर कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। ममता का रवैया बेहद गैर जिम्मेदार लग रहा है। हद तो तब हो गई जब फनी तूफान की आहट मिलते ही प्रधानमंत्री narendramodi सभी प्रभावित राज्यों से बात कर रहे थे। mamathabanerjee ने देश के प्रधानमंत्री से बात करने से भी इनकार कर दिया। ममता के इस रवैये को हल्के में नहीं लेना चाहिए। यह बेहद गंभीर मामला था। उस समय देश में चुनावी माहौल था, इसीलिए हो सकता है कि ममता के इस रवैये की गंभीरता से नहीं लिया गया हो। लेकिन इस तरीके रवैये से राज्य की लोकतांत्रिक व्यवस्था कैसे चलेगी? अगर मुख्यमंत्री के प्रधानमंत्री से बातचीत करने से इनकार कर दे तो क्या यह संवैधानिक मर्यादाओं की तौहीन नहीं है? राजनीतिक विरोध अपनी जगह है, लेकिन जब भी जनहित की बात आती है तो उस मोर्चे पर तो हमें एक होकर के काम करना ही पड़ेगा, तभी देश की तरक्की होगी। लेकिन ममता है कि मानती ही नहीं। क्या ऐसे मुख्यमंत्री को अपने पद पर रहने का हक है? आपको बता दें कि पिछले दिनों जिस तरीके से हिंसक घटनाओं से bjp कार्यकर्ताओं की हत्या की गई, उससे राज्य में कानून व्यवस्था की गंभीर स्थिति का पता चलता है। ऐसा लगता है कि ममता राज्य में कानून व्यवस्था को संभाल पाने में पूरी तरीके से विफल रही है। tmc और राज्य सरकार के रवैये से केंद्र सरकार की सहनशीलता और धैर्य पर लगातार प्रहार हो रहा है।
यह धैर्य कब टूट जाएगा कहना बहुत मुश्किल है। अगर केंद्र सरकार राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू कर देता है, हालांकि अभी भी कोई आसार नहीं लगता है, लेकिन हालत तो बहुत ज्यादा बदलने की सूरत नजर आ रही है। हाँ, ये जरूर हो सकता है कि केंद्र संविधान की धारा 355 के तहत राज्य सरकार को शांति बनाए रखने के लिए निर्देश भेजे। इससे bjp कार्यकर्ताओं को लगातार हो रही हत्या की घटना पर तो रुक सकती है। ऐसा लगता है कि ममता यह चाहती है कि केंद्र कुछ ऐसा कदम उठाए जिससे वे जनता के बीच जाकर के अपने प्रति सहानुभूति बटोर सके, क्योंकि आने वाले विधानसभा चुनाव में mamathabanerjee के पास और कोई रिपोर्ट कार्ड ही नहीं है जिसके दम पर वह लोगों को एक बार फिर से tmc को सत्ता में लाने की अपील कर सके। इसीलिए वह ऐसे हालात बना देना चाहती है कि केंद्र राष्ट्रपति शासन जैसे आपातकाल कदम उठाए और वे इस फैसले को अपने हक के लिए भून सके। कुल मिलाकर के पश्चिम बंगाल में राजनीतिक वर्चस्व स्थापित करने की लड़ाई चल रही है, लेकिन यह लड़ाई राजनीतिक तौर पर लड़ी जा रही है तो बेहद हत्या है। आपको बता दें कि आगजनी और हत्या, हिंसा अगर राजनीतिक लड़ाई का हथियार बन जाए तो फिर लोकतंत्र का संकेत ही क्या बनेगा। जी हां दोस्तों, इसी तरीके की खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें।